कुलाने वाले कुम दोस्तु आज की वीडियो में हम C++ constant और variable के बारे में बात करेंगे C++ constant क्या है और variable क्या है constant को पर तिरीन हिस्वों में तक्सीम करेंगे है लेटर को भी पर तिरीन वे ग्रुप में कर्टेगराइज किया है string constant नुमरी केंसर्ण और करेक्टर कांसर्न नमले कांसर्ण कंस अंटियर कंसर्ण वूटिंग पंसर्ण हीजर दिसमें एक विजुषिन तक का फोर उसे का इंस्ट गुरॉब्स ने उटार फिर देट्ट दूंकर फोर आपन्ध दूसर्ण ने परोग्राम के एक उस्ट्रेशन का प्रॉग इसकार्स छेंट पर इन तीन गर्पों में क्रीकराइज की लेफरल-कॉंट्र सिंबोलिक जांसे और यह एक-खास विडियो को सीप्रीस पच्राइज में एक-खास की विए-वियो को एक-खश्प्रेस करने के लिए इस्तिमाल होते हैं कास्टार अब lower साथ यहां बर एक्जांपल है फटाए इक यहां पर एक कंस्ट्रेंट हे हैं तिन इंग पर यह कंस्ट्रेंस होटाम। दब्ल कोड में बंख रहा पर के क्वार अगया कोड़ा के गया भोग hayır ये सिर्ण कांस्ठेंट करेक्टर के करेक्टर में कॉमा आ आ गया डाट आ गया हूं भारिया निसाना गया कोड़ Koh Đ yukら कोड हटे हैं तो स्ट्रिंग कांस्ठेंट हतं होती है क्यों कि कंस्वाथ करने के लिए हम डबल कोसर दिखते हैं ये ऐसी प्लस्प्लस में कि घी लेकिए है ये जब तक डबल कोड नहीं लिख तैंड कि we are going to be a ki to this day अंदर जब एक दपा को भूला इसके अंदर जितने डिया जितनेगे शार का इसके मैजिमा हे 254 करेक्टर डाव कोड्स में हम ढूर्ध सकते हैं मतलब ऑर लिखते स्पेस्टिक टेए करेक्टर बना कामा लिता है यह करेक्टर बना दूसों चपन तक जितने भी करेक्टर लिए इसकी हदिए तक से स्रिंग की सब्सक्राइब कैयों के वैं सब्सक्राइब को यह उतुरिक शहां के नियुकार सब्सक्राइब मतलब इसे हम ने holiday में ने इसे कोर्स केते हैं और वेलकम तो सी प्लस प्लस प्रोग्राम यह स्ट्रिंग कांस्टन है और इसमें तक्रीब मन कितने कर रहे हैं एक दो तिन चाह पांद चेह सथ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोड़ा सूल है हूआ है कि पच्च्रीज करीक्टर है आहिर मेंनल करीक्टर विए होता है इस्लेजिश जिरू से मतलब को कहते हैं इस यहां से हत्म हो गया हो हमें नदे निया तक रूओ भुक्त बिकां स्टरिंग है यह भी एक स्ट्रिंग कांस्टिजन है और और इसमें बहुत है है नमेरिक कांस्ट्ट के नमबर होता है जो चार인지 में होता है इसकी डार स्मस् MostARE क्षराम है उटायम कांश्ट् t एक्ष्छ एक जाडी सिम फांस्ट्राइब करते हैं क्या होता है इसके बात करते हैं क्षेंगा वो नमबर इसके दरम्यान अशारियां नी होता है उसे इंटीजर ओल्स sax है और यह पाजिटिः और नीजिटिए जैन्र बीडिया हमारी आपर एक वीडियों एक एंटिजर कांस्ट कहते हैं माइस 321 एक एंटिजर कांस्ट है और भी बहुत से हो सकते एंग्जामपल बहुत है तो इंपन वो कांस्ट होती है जिसके दाम्यान अशारिया होता है और हमारे साथ यापर एंपल है 33.55 और माइस जिर्फॉइंट टू यह भी एक्जामपल है फ्लोडियम फॉइंट की इसके दाम्यान अशारिया है फ्लोडियम फॉइंट इसे डिसमाल फॉइंट भी आप कह सकते हैं और इसकी एक्सरी लेंग बहुत बढ़ जाती है तो इसे हम पावर की शेकल मिलते हैं लेकिन प्रो इसके हम वह फ्लोडिंपॉइंट नमबर लिखते हैं और इसके बाद इए लिखते हैं इस मॉल्टिप्लाइट बाइटेंग के लिए सिमाल होता है और इके बाद जो नमबर लिखते हैं वह इसका फार हमारे साथ यहां पर एक्सांपल है 9000 10 मतलब यह वीजिए हैं एक नमबर है और इनिप्लाइट बाइट इन के इसमाल हुए है और इनिस का फार है मतलब नहीं तौजंड मैं टैन रेस टुपार लें यह दूसरे एक्जांपल एंधिसरे एजांपल एंग्जांपल हैं इस आडिसमाल कांस्ट्टन के हैं वह नंबर जो हम हैंग्जाडी सीमन सिस्टम में लीक भी हैंगाम कांस्टम के तहलों है अगर आप यह भी तिसटम के भारे में पता नीए हैं आप इनक मी आप कहीं और बॉत को सकते हैं तो यह तो वही जाएटाई का यह की किस तरह कि है तक है यह जो एक से यह जो एक से बढ़ा हो किपितल हो यह स्माल हो यह यह नमबर इससे शुरू है और बाद में इसके रेंज जो है जो है जिरू ता नायन है और टेम के लिए हम एडिकते हैं A to F मतलब 10 to 15 इसका रेंज है मतलब इस तरफ वीडियो थे जिरू नायन एफ एफ बीसी तुरी टू वह खेरा इस तरफ वीडियो थी है और इसको फचानने के लिए हम फ़हले जिरू एक्स लगाते हैं इसके व्रेंज जिरू टा पेप्टीन है लेकिन तक नहीं यह जिरू ता एफ है और एफ पेप्टीन के लिए इस तरफ वीडियो हुद आगया उसांपल है हमारे साथ एंड आई एक्वल टू जिरू एक्स मतलब है एक्जाडिसमाल नम्बर है त्रूई एफ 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 जब त्री फिप्टीन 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 यह कांसर बना इसको इंटिगर आई को हमने साइंक किया ऐन कंस्टेंट बना और इसकी वीडिव है विडियो हुद कांस्टेंट है एक्श परकांस्ट्र कैन एक्ष इसमें जित्रा है एफ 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 एम अब बेम बने लिग सकते हैं के प्रटलम अच्छा अक्टिल कांस्ट्ट के वह नंबर जो अक्टिल नंबर सिस्टेम पर हम लेक्ते हैं हैं किस तरह पहचांटे मतलब यह नंबर जो है 0 से शूरू होता है पहले जरूर 0 लिखना पड़ता है और बाद में इसके सीक्वेंस जोए जितने भी नमबर है हम लिखते हैं लेकिन इसमें 8 नहीं होता 7 तक इसके रेंज होए 0 से 7 तक अगर आप इसमें 8 लिखते हैं तो आपको 10 लिखना पड़ता है जब 7 के बाद हम 10 लिखते हैं तो इसकी सीक्वेंस बदल बदल जाती है और आपको शुमार कांगा पूलता है अच्छा एक्जामबर है हमारे साथ इसमें 8 नहीं है जिरू से शुरू होगी यह दूसरा एक्जामबर है जिरू से शुरू हो गया लेकिन इसके अंदर 9 है इस इ जाए इक्टल डिजेट नहीं है इस इकटल नंबर शिस्टम भी थे इसमील अधा नाएं है जिसम पर नहीं है अधा हुआ है यह व्याज्य मुर्ण होते है और इस कर्मेंग जीरू से से होनद कांस्टन क्या है को डीच विचेज इंक्लोट एंस एंक्लोस्ट एं सिंगल कोडस वो करेक्ट में सिंगल कोड के हैं की सारच या बीक करेक्टर है नंबर ये और बन सकता है कि आपको ही नंबर आउटॉट नहीं देगा आसकी कोड में वही पर इसका अपना इखास वीडियो होता है किसी नंबर को पैक्स नंबर को कोड़ में लीकर तो फिर वही जवाब आएगा जो आसकी कोड में इसका वीडियो होता है 254 यहाँ पर हमारे साथ आसकी कुड़ हें हर करेक 255 जिरु से यह जितने भी वेडियो है इंटियर वीच जो है इसको सिंगल कोर्स में बन करें तो इसका वही जो आप नहीं आएगा जो आपने जो ही साथ कोर्स में लिखा है इसका कर्षा कोड वाले जो कारेक्टर है वही जो आएगा आपकर का जो वीयू है जो एरह में मेमोरी मेमोरी एख से के लिए एक नाम उसे नाम पर हुज्क विडिय बैल मेमरी मेरनी ने ही मेमोरी हम पहचाद सकते हैं वरियेबल की मिसाल एक मेलबाक्स की तरह है जहाँ पर इंपरमेशन पूट करते हैं और इंपरमेशन रिस्यू भी करते हैं मेलबाक्स से हर कंप्यूटर एक मेमोरी होता है जिसे हम रेंडम एक्स मेमोरी केते हैं जो हम एक वरियेबल डेक्लियर करते हैं तो इस वाइम में इसके लिए एक मेमोरी हस होती है और हमसार के तोर पर हमारी साथ यह पर एक वीरियेबल है ए बी और रिसंट एक को हमने फाइंगे जी लिए हैं वीनी को टूँए जी है रिजल्ट को मैंनिल भी मतलब पाया मैंस तुइन की जी हैं और यह एएपै और रिजल्ट और अबन मेहीं स्यूभा और इसका टार्यं मतलब इंड तक इंड विरियबल का जितना रेंज है मेमुरी में मतलब 4 बाट होता है तो वही यह रेम में यह तक मेमुरी का जो हिस्सा है वही आखस करता है इन तीन विरियबल के लिए और इसका इंड पर्मेशन है फाइब टू बदलब इसका विरियू यह है और एक नाम पर वही मेमुरी एड्रेस में फाइब से होता है इंशाला दला हमारा नेक्स टापिक होगा रूलिस वार नेमिंग विरियेबल अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो फिले प्लीज सब्क्राइब करें थैंक यू फार वाचिंग अल्लाह हाफिज